कबीर नगर की आध्यात्मिक और औद्योगिक पहचान है। संत कबीर का निर्माण स्थल यहाँ मगहर में मौजूद है, जिस वजह से ये इलाका पर्यटकों के आकर्षण का केंद्र भी है। वहीं जूट उद्योग और बुनकरों की वजह से संत कबीर नगर प्रसिद्ध है, लेकिन यहाँ बुनकरों की स्थिति में कभी कोई सुधार नहीं आ सका है। संत के नाम पर बसे इस शहर की सियासत में मतदाता हर पाँच साल में सांसद बदलने का काम कर रहा है। हालाँकि संत कबीर नगर लोकसभा सीट पर अभी तक केवल दो बार लोकसभा चुनाव हुए हैं, जिसमें एक बार बीजेपी और एक बार BSP को जीत मिली है। साल 2009 में पहला लोकसभा चुनाव BSP ने जीता था। BSP उम्मीदवार भीष्म शंकर तिवारी यहां के पहले सांसद बने थे। भीष्म शंकर तिवारी ने शरद त्रिपाठी को हराया था, लेकिन साल 2014 में बीजेपी ने पलटवार करते हुए से ये सीट छीन ली थी और शरद त्रिपाठी यहां विजयी हुए थे। संत कबीर नगर में साल 2019 के लोकसभा चुनाव में त्रिकोणीय संघर्ष दिखाई दे रहा है। बीजेपी ने प्रवीण निषाद को मैदान में उतारा है, जबकि BSP ने अपने कोटे से महागठबंधन के उम्मीदवार के तौर पर भीष्म शंकर उर्फ कुशल तिवारी को मैदान में उतारा है। वहीं कांग्रेस ने भालचंद्र यादव को मैदान में उतारा है। प्रवीण निषाद ने समाजवादी पार्टी के टिकट पर गोरखपुर में लोकसभा का उपचुनाव जीतकर हड़कंप मचा दिया। निषाद ने सीएम योगी आदित्यनाथ के गढ़ में चुनाव जीतकर सबको चौंकाया था। इसके बाद प्रवीण निषाद बीजेपी में शामिल हो गए थे। निषाद को इस बार गोरखपुर की जगह संत कबीर नगर से टिकट दिया गया है। भीष्म शंकर उर्फ कुशल तिवारी ने संत कबीर नगर में साल 2009 में पहला चुनाव जीता था। BSP की तरफ से चुनाव लड़ा था। साल 2009 के लोकसभा चुनाव में तिवारी को दो लाख ग्यारह हजार तिरालीस वोट मिले थे। वहीं बीजेपी के प्रत्याशी शरद त्रिपाठी एक लाख इक्यासी हजार पाँच सौ सैंतालीस वोटों के साथ दूसरे स्थान पर रहे थे। बहुजन समाज पार्टी के कुशल तिवारी पार्टी के एक ब्राह्मण चेहरा के रूप में जाने जाते हैं। वो जगह-जगह जाकर लोगों से वोट की फरियाद कर रहे हैं। एक सभा में कुशल तिवारी ने कहा कि महागठबंधन को सर्वसमाज का समर्थन होता देख विपक्षी पूरी तरह से हताश व निराश है। मोदी सरकार की गलत नीतियों की वजह से उन्हें जनता का व्यापक समर्थन मिल रहा है। विधान परिषद सदस्य संतोष यादव उर्फ सन्नी ने कहा कि सपा बसपा ने हमेशा गरीबों के हक में आवाज बुलंद की है, जबकि बीजेपी व कांग्रेस पूंजीपतियों के हित में फैसले लेते रहे हैं, जिससे जनता को बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ा है। लोकसभा चुनाव में जनता महागठबंधन को समर्थन देने का मन बना चुकी है, जिससे यहां पर विकास के द्वार खुलेंगे।